हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू आवर चैनल आमाद स्टडी कलासे तो फ्रेंट्स आज हम लोग कंप्लीट करेंगे खंडशा समा कलन के कुछ फर्मूले और कुछ कोस्टन्स ठीक है फ्रेंट्स जोकि एक्सरसाइज 19.10 में दिया हुआ है तो फ्रेंट्स देखिए यहां पे दिय है खंडशा समा कलन यानि कि इंटिधीरेशन राइपर्स ठीक है इंटिड्रेशन राइपर्स का फर्मूला होता है इंटिधीरेशन अ कि जाच जोणर प्रीच कर करेंगे और दोनों को मॉल्टिप्लाई करेंगे और जो रिजल्ट आएगा उसके फिर हम लोग एगें मतलब उसका डिफ्रेंसियस और इंटीग्रेशन कर लेंगे और इसमें से वह माइनस कर लेंगे वह हमारा एंसर आजाएगा ठीक है फ्रेंस यह फर्मूलार रहा हम बता है इसके लाव मैं अत्रीक भी बताने वाला हूं मतलब जो बैसिक होता है बस उसी को किलियर कर दोना कि बस उसी से आपकी सब अपना यूज कर सकते है ठीक है तो देखेंस आप यू इंटु वी के चुनाव करने के लिए आप कोई बुक में दिया हुगा है आईलेट फ फोर्मूला होता है यहां इंवर्स ट्रियू अंसट पर न होक्या है को मालूम इंवर्स ट्रिडियूमेट्र jego कोसिं एक्स इंवर्स इए एल से होता है फ्रैंट्स logarithmic फांसन ठीक है तो फ्रैंट्स logarithmic फांसन का हिंदी बता देख तो इसका लॉग एक्स का स्कूर डॉट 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 और भी है ठीक है और यह आई हो गया यह लोगया यह तो यह का मतलब होता है अलजयब्रिक function ठीक है अलजयब्रिक function का अगर हिंदी बता देपको तो होता है इसका हिंदी फड़न ठीक है और इसका एक्जांपल आप देख पर रहे हैं ऐसे स्क्वाइर एक्सक्यू डॉट जाएगा एक्स प्लस वन के स्क्वाइर भी हो जाएगा ठीक है इस भी ओजाएगा अब देखेए तो टी से फ्रेंड्स होता है ट्रिक्नुमेट्रिक फांशन जिसका हिंदि आपको मालम भी होगा टैंथ में पढ़ होगा तिरको नहीं ती और इसको हेंदी अगर बताया आपको तो फ्रेंट्स होता है इसका हेंदी घाती यह फलन ठीक है और इसका एक्जामपल यहां पर दे दिये हैं इसको हम लोग इस तरह चलते हैं ठीक है जानी कि पहले कंपेर करेंगे आई से अगर जो कोस्तन दिया हो रहेगा ठीक है कोस्तन के अनुसार कंपेर करेंगे जैसे कि यहां पर देख लिए एक एक्जामपल दे रहे हैं एक्स इंटू इकिपार टू एक्स इसका अगर इंटिग पता हो उससे आप भी मनिएगा ठीक है तो यही है आईलेट फर्मूला का अब फ्रेंट्स देखिए होता क्या है कि अगर आपको जिसका इंटिग्रेशन पता हो उससे आप भी मनिएगा ठीक है इतना किलियर रखिएगा कि जिसका इंटिग्रेशन आपको पता हो एक बार अच्छा से सुन लिजे नोट मतलब कर भी सकते हैं ठीक है जिसका इंटिग्रेशन आपको मतलब पता हो उससे भी मनिएगा और जिसका इंटिग्रेशन आपको पता नहीं है उससे आप यू मान ल सकते हैं "; how te local we took a log 64 एंटिट्रीयरिशन फाइंड करना हो तो हम लोग कैसे करेंगे तो देखिए यहां इसको हम लिख सेते Move into logic अब देखिये यहां से log का हम लोग को जो हम इसका हम लोगो ऐसे हम लोग को मालूम नहीं है तो इसको हम u मान लेंगे यह हम लोग का u हो जाएगा और यह one जो है तो यहांग one अगर है तो यानि कि integration of dx है तो dx का integration 0xe हो जाएगा ठीक है यह आपको असानी से पताव चल गया तो जिसका integration आपको मालूम है उसे आफ भी मानिए और जिसका integration आपको मालुम नहीं है उसे यू मनिया अधिकतर फ्रेंट्स याद रखेगा जो एक सो होता है एक सके पाउरेन के फॉर्म में वह आपका यू ही होता है ठीक है मतलब जो सॉल्व करते हैं उसके अनुसार यू ही बनता है ठीक है अधिकतर तो चलिए फ्रेंट्स यह था हम लोगा तो यू इंट्व इंट्व इंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट्वरेंट् कर्दिया है को सब्सक्राइब यहां तो देखेए फ्रमूला को फिर से लीग देते हैं यहां पर तो देखे फ्रेंट्स यहां फ्रमूला फ्रेंट्स दिया हुआ है उसको हम नोट डाउन कर दे रहे हैं फिर से integration of u into v into dx ब्राबर होता है integration of v into dx माइनस integration of du बटर dx into integration of v dx ठीक है यह हो गया और फिर यह जो दोनों का multiply करने पर जाल टाएगा फिर उसका हम लोग integration कर लाएंगे वह हो जाएगा friends हम लोग का u into v के integration ठीक है तो चलिए फ्रेंड्स आप चलते हैं एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब के तरफ तो देखिए फ्रेंड्स फर्स्ट कुस्टन दिजा हुआ है integration of x into e के पौर 2x into dx इंटीग्रेशन आफ एक्स इंटू फर्मूला हम लोग लगाते हैं आई एल ए इसको भी यहां हमनों कर दाते हैं ठीक है क्योंकि इसका भी हम लोग को तो यहां पर ऐगा यहां पर लेगते हैं आई L A T I ठीक है अब देखिए हैं यहां आप इसमें से आपको बता देयां प्रॉसिस की स्को इस तरह हम लोग को चलना है यह नहीं की इंवर्स चलना है ठीक है इसी तरह हम से चलना है आई सेifice से इंवर्स अब उसमें देखना नहीं है ठीक है यू find कर लिए तो समझे कि आप मतलब 50% अपना integration राप्त कर सकते हैं यहां से ठीक है तो देखिए अब यहां से यू हम लोगों मिलगा X तो कर चले फर्मूला पर जालता है एक 176 आपर इन्टी एक्समानस अपर इन्टी यू इस इन्टी इस इन्टी का ललुया था हम्가 कि पर उसको इंटु कि यह हो गया है क refuses य समाझ चुके होगे ठीक हैं रि difference फर्मूला के यूच याँ ठीक है जाफ ठेकशना फर्मुला का यूज किजे तो इसमें से देखिए अल्जब्री क्या रहा है ना की मतलब coefficient multiply हो तो उससे हम लोग divide कर देते हैं ठीक है तो 2 से divide हो गया minus integration of dx बटा dx तो यह हो जाएगा 1 into ek power 2x का integration ek power 2x by 2 just अभी हम लोगे हैं निकाले हैं और यह हो गया into dx अब और आगे चलते हैं तो देखिए हो जाएगा x ek power 2x by 2 minus integration of ek power 2x into dx यह जो बटा में 2 है इसको बाहर कर ले था 1 by 2 ठीक है अब देखिए फ्रेंट्स यह हो गया x by 2 ek power 2x minus 1 by 2 ek power 2x का integration फ्रेंट्स निक्या लेंग रत्वा जाएगा ek power 2x by 2 और यह हो गया plus c बस यह हो गया हम लोगा answer इसको multiply करके लिख लेते हैं हो जाएगा हम लोगा तो देखिए फ्रेंट्स यह हो जाएगा ek power 2x by 2 ठीक है ek power 2xy 2 into x minus ek power 2x by 4 plus c यह हो गया हम लोगा answer लेकिन book में जो answer दिया है किया किये यहां से एक पावर 2x जो है इक पावर 2x by 4 यह यह comment कर लिए गया है ठीक है तो देखिए फ्रेंट्स इक पावर 2x जब comment किज्गा आप यहां से तो फ्रेंट्स यहां पर यहां पर फ्रेंट्स हम लोगा हो जएगा जब ऑट्स फ्रेंट्स बटा फोड कॉमण करेंगे तो फ्रैंड्स तरिएपर लुकर तु और पर हम लोगा प्रैंड बेज़़न पर यहां पोड़ से पालिद्स कपी करेंगे तो यह यहां मैंन करेंगे तो फ्रैंड्स तो फ्रेंट्स करते क्या है कि सबसे इजी यह होताएगा कि LCM पहले लेकर solve कर लेते हैं ठीक है तो LCM लेंगे तो 4 होताएगा ठीक है अब यहां 2 से multiply कर दाएगा यानि 2x 2x ठीक है माइनस 1 के पावर 2x होताएगा और होगा प्लस C अब देखे ऊपर में से हम लोग का 1 के पावर 2x कॉमन हो रहा है तो 1 के पावर 2x कॉमन कलिए और यह बटम में है पूरी एक बटम फो तो यह बाहर रहेगा और यह वज़ेगा 2x-1 और यह हो गया प्लस C तो friends दिए रहा हम लोग का question number first का solution friends चलते हैं वा हम लोग question number second के तराफ तो चलिए इसको ideas करते हैं और देखते हैं कि second number question हम लोग कैसे find out करेंगे तो देखे friends अब को करना कि formula याद रखना है और i-late वाला formula याद रखना है ठीक है तो देखे second number question दिया हुआ है integration of x cos x into dx ठीक है इसका हम लोग को integration करना तो हम लोग कैसे करेंगे चलिए पहले यू का पता कर लेते हैं तो i-late inverse नहीं है इसमें इंवर्स ट्रिक्नमेटरी नहीं है logarithm नहीं है algebraic है ठीक है algebraic है यान कि x तो यह यू हो गया बस यू पता हो गया तो cos x भी हो गया अब इस formula पर directly रखता है u into x into integration of v v यान कि cos x into v x minus integration of du बटा dx यान कि dx by dx into integration of v यान कि cos x into dx और फिर होगा dx into अब देखे x into cos x का friends integration क्या होता है तो cos x का integration होता है sin x तो x into sin x minus integration of dx by dx 1 हो जाएगा 1 into cos x का integration sin x हो जाएगा ठीक है तो हो जाएगा friends 1 into sin x और यह into dx अब देखे हो जाएगा x sin x minus integration of sin x into dx अब देखे हो जाएगा x sin x minus sin x का friends integration क्या हो जाएगा तो साइन में साल क्लाइए एक साइन एक्स और माईनास मल्टीप्लाइए होगा तो सिस Less okay घ। सब्सक्रमist बस आपको कुछ महीं करना है अपको बता दे कि अपको आपको कैसे इसके वाओ उसका कैसे हम वो यूज करते हैं याद रहना चाहिए और यह जो आइलेट वाला है यह अगर याद है तो आप कर सकते हैं यहां से आपको यूफाइंड कर लेना अगर यूफाइंड कर ले तो भी आपको मतलब कॉनफर्म है कि भी मिल जाएगा ठीक है आइलेट तो देखिए इसमें तो इंवर्स नहीं है लोगेरिदम नहीं है यह से अलजेब्रीक मिल रहा ना एक्स तो एक्स ही हमारा यह होगे तो हम इसको इसको इस फामूला पर रख चल रख कर लिया है बस प्रोसेस वही है अब चलते हैं फ्रेंड से थर्ड नमर कोस्टन के तरह तो चलिए इसको एरेज करता है और देखते ह थर्ड नमर कोस्टन को इंटेगरेशन एक्स साइन टू एक्स इन्टू इसका इंटीकर्शन हम लोग है तो हम लोग कैसे करेंगे तो चलिए करता है देखिए अलजबरीक इसमें है पहले अलजबरीक है इन्वर्स तो है नहीं लोगरिदम है नहीं अलजबरीक है यानकी x हमारा u हो गया तो u यानकी x into integration of sin 2x into dx minus integration of u बटा dx यानकी x u के जाप x है यानकी dx भाई dx हो जाएगा और into integration of या भी भी into dx यानकी v sin 2x है तो sin 2x into dx और फिर हो गया into dx दखिए हो जाएगा x sin 2x का friends integration क्या हो जाएगा तो हो जाएगा minus sin का integration होता है minus cos यानकी minus cos 2x है और x के साथ 2 coefficient मसलब coefficient 2 है तो उसे हम लोग डिवाइड कर देता है integration of dx by dx 1 हो जाएगा यानकी 1 into sin 2x का integration minus cos 2x by 2 और ये into dx ये हो जाएगा friends multiply हो तो हो जाएगा minus x by 2 into cos 2x और ये minus minus multiply हो तो plus integration of cos 2x और ये 1 by 2 बाहर कर लेते हैं ठीक है integration of cos 2x into dx अब देगे friends हो जाएगा minus x by 2 cos 2x plus 1 by 2 into cos 2x का integration friends हो जाएगा sin 2x by 2 plus c 2 से coefficient 2 है यहाँ x के साथ तो 2 से हम लोग डिवाइड कर दे cos 2x का integration sin 2x हो गया अब देगे friends ये हो जाएगा हम लोग का answer जोगी question number 4 है चली into cos 2x plus 1 by 4 sin 2x plus c अब friends चलता है question number 4 के तरफ तो चलीए इसको erase करते हैं और देखते हैं कि question number 4 क्या है तो देखे friends question number 4 दिया हुआ है integration of x sin x into dx x into sin x into dx तो friends देखें यहां से यू हम लोगों find हो चुगा algebra क्योंकि inverse trigonometrics में है नहीं लोगी rhythm है नहीं बस algebraic पहले आ रहा है तो algebraic हमारा यानि कि एक्स है तो एक्स हो गया यू और sin x हो गया भी चलिए इस फर्मूला के यूज़ कर लेते हैं यू इन्टू यानि कि एक्स इंटू integration of sin x into dx माइनस integration दखिए यहां वाजाए डिएक्स भाई डिएक्स यू के ज़गा पर इन्टू integration of v into dx यानि कि यही पार्ट आपको यहां भी रखते चलना है ठीक है ठीक है तो यहां रख देता है integration of v के भेलू है sin x यान्की sin x into dx हो गया और break it into dx अब ओगए x into sin x sin x का integration friends क्या होता है तो friends sin x का integration friends होता है minus cos x तो रख देता है into minus cos x minus integration dx by dx 1 होगा 1 into sin x minus cos x और यह होगा फिर यह dx multiply होगा अब देखिए हो जागा minus x cos x और यह minus बार होगा minus minus multiply होगा plus integration of cos x into dx अब और आगे चलेंगा तो हो जागा minus x cos x plus cos x का integration क्या हो जाता है तो sin x हो जाता है sin x plus c तो फ्रेंट से रहा हम लोग का question number 4 का solution अब फ्रेंट चलते हैं question number 5 के तरफ तो चलिए इसको erase करते हैं और देखते हैं question number 5 क्या दिया हुआ है अगर फ्रेंट्स वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe जहूर करें ठीक है फ्रेंट्स तो चलते हैं five number question के तरफ तो देखिए फ्रेंट्स five number question दिया हुआ x into cos 2x into dx तो देखिए फ्रेंट्स similar है x algebraic है क्योंकि inverse technology इसमें है नहीं logarithm function है ही नहीं algebraic वाले आरा यानिकी u x होगे अब इस formula पर हम लोग use कर लेते हैं u into यानिकी x into integration of v v हो गया cos 2x यानिकी cos 2x into dx minus integration of bracket कर देख du u का value हम लोग का क्या आया हुआ x यानिकी dx by dx into integration of v v का value cos 2x है तो cos 2x into dx feed bracket और feed into ये dx आगया इसी को solve कर लेना हो जागा तो x into cos का integration friends क्या होता है sin तो होगे sin 2x अब देखे एक्स कर देखे चाशन 2 जो है coefficient जो है 2 है तो इसे हम लोग divide कर देखे minus integration of dx by dx cancel हो जाएगा इनकी 1 into cos 2x का integration आजाएगा sin 2x by 2 और ये into dx अब देखे और आगे चलते हैं तो friends हो जाएगा x by 2 sin 2x minus 1 by 2 sin 2x sin x का integration होता है minus cos x तो ये तो हो जाएगा minus cos 2x और x के साथ 2 multiply ये तो 2 से divide और ये plus c अब देखे इसको solve कर लेता है तो देखे फ्रेंड से हो जाएगा x by 2 sin 2x और minus minus multiply होगा plus और 1 2 2 multiply होगा तो फोर ये ये की 1 by 4 cos 2x plus c ठीक है तो friends से रहा हम लोगा question number 5 का solution तो friends से हम लोग चलते हैं question number 6 के तरफ तो चलिए इसको raise करते हैं और देखते हैं कि question number 6 क्या दिया हुआ है तो देखे फ्रेंड से question number 6 दिया हुआ है integration of integration of x into cos 2x plus 3 x into cos 2x plus 3 into dx देखे तो इसमें चलिए देखते हैं आईलेट फ्रम्ला इन्वार स्टेगनमेटी है नहीं लोगे डीदाम है नहीं एसे algebra क्यानि कि algebra क्या रहा है x तो यह हमारा u हो जाएगा तो x into integration of cos 2x plus 3 into dx minus integration of du बटा dx u का value क्या है x जानि कि dx बटा dx into integration of v into dx v क्या value हम लोगे फाइंड हो गया है अगर you find कर लेंगे तो भी आपको मिल जाएगा cos 2x plus 3 अभी क्या value तो हो जाएगा cos 2x plus 3 और यह into dx bracket close करते रहे हैं फिल into dx अब देखिया और अगर solve करेंटे तो हो जाता है x into cos का integration होता है sin तो reference sin 2x plus 3 और x के साथ क्या multiply है तो 2 से हम लोगे divide हो जाएगा minus integration of dx by dx1 into cos का integration sin sin 2x plus 3 बटा 2 और यह into dx हो जाएगा फ्रेंट्स x sin 2x plus 3 बटा 2 minus integration of यह उसे 1 by 2 बाहर कर लेते हैं integration of sin 2x plus 3 into dx अब देखिया फ्रेंट्स हो जाएगा हम लोगे x sin 2x plus 3 by 2 minus 1 by 2 into sin का integration फ्रेंट्स होता है minus cos तो रख देते है minus cos 2x plus 3 बटाट x कसान 2 multiply है तो 2 से divide हो गया और यह प्लस constant 8 हो गया जाएगा एंसर तो देखिया और आगे लिग देते हैं हो जाएगा फ्रेंट्स x sin 2x plus 3 by 2 और माइनस माइनस multiply होगा प्लस और 1 by 2 और 1 by 2 यानिकि 1 by 4 हो गया तो हो जाएगा फ्रेंट्स cos 2x plus 3 by 4 plus c यह राफ्रेंट्स question number 6 का solution अब फ्रेंट्स चलते हैं question number 7 के तराफ तो चलिए इसको erase करते हैं और देखते हैं कि question number 7 क्या दिया हुआ है I hope अब समझ चुके होंगे तो देखिये friends question number 7 दिया हुआ है integration of integration of x plus 1 into cos x into dx x plus 1 into cos x into dx तो देखिये friends compare करते हैं I से inverse trigonometric तो इसमें है नहीं L सो logarithm function है नहीं A से algebraic function तो friends algebraic function x plus 1 है तो यह हमारा u हो गया तो जो बचा वो हो गया भी यानि कि quasex भी हो गया और x plus 1 u हो गया तो चलिए इस formula पे हम लोग इसको solve कर लेते हैं minus integration of du बटा dx u का value x plus 1 dx plus 1 बटा dx into integration of v into dx तो v क्या value है cos x cos x into dx और यह feed into dx हो जाएगा friends x plus 1 into cos x का friends integration हो जाएगा sin x minus integration of x plus 1 इसका differentiation क्या होगा friends यह तो simple सा है आपको करने आज आना चाहिए तो friends x plus 1 का differentiation हो जाएगा 1 x का करेंगे तो 1 हो गया और 1 constant है तो इसका सुन यानिकि 1 प्लस सुन यह 1 ही होगा तो 1 into cos का differentiation integration sin x into dx हो जाएगा friends x plus 1 into sin x minus integration of sin x into dx तो देखे friends यह आगे हम लोका answer x plus 1 into sin x minus sin x का friends integration क्या होता है तो sin x का integration minus cos x तो यहां रख देते हैं minus cos x और plus constant c तो friends final answer आगे x plus 1 into sin x मैनस मैनस multiply होगा तो plus plus cos x plus c तो friends यह रहा हम लोका question number 7 तो friends आज के लिए इतना ही रखते हैं I hope आपको वीडियो अच्छे लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलता हूँ आपसे next वीडियो में तब तक के लिए बाय